Hello friends, welcome back web tech in depth channel. तो आज का हमारा एजेंडा है फॉर्म क्रिएट करना। तो चलिए शुरू करते हैं। हमने अपने पिछले ट्यूटोरियल में देखा था input group, input element, text area पे कैसे फॉर्म कंट्रोल क्लास अप्लाई करते हैं। Then हमने सिलेक्ट बॉक्स पे देखा था, उसके अलावा हमने रेडियो बटन्स देखा था, रेंज देखा था। तो आइए इन सभी को कंबाइन करके एक फॉर्म बनाते हैं। तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले एक ग्रिड लेआउट डिफाइन कर लेते हैं। मैं यहाँ पे कॉलम लेता हूँ कॉल एस एम सिक्स, और यहाँ पे मैं बैकग्राउंड ले लेता हूँ B C light, B C white ही रहने देते हैं। यहाँ पे मैं शैडो क्लास लगा देता हूँ और बॉर्डर राउंडेड कर देते हैं इसे, राउंडेड टू। और इसके अंदर मैं कुछ कंटेंट लिख देता हूँ। मैं यहाँ पे हेडिंग लिख लेता हूँ रजिस्ट्रेशन फॉर्म। यहाँ पे हम कर लेते हैं रजिस्ट्रेशन फॉर्म। सेव करते हैं और सबसे पहले हम रन कर लेते हैं इसे। तो ये देख सकते हो आप, ये हमारा रजिस्ट्रेशन फॉर्म आ चुका है। इसे हम सेंटर में कर देते हैं। तो इसके लिए हमें रो पे लगाना होगा जस्टिफाई कंटेंट सेंटर क्लास, और रो पे हम दे देते हैं एम वाई थ्री, यानी मार्जिन टॉप और बॉटम से थ्री पिक्सल रहेगी। तो ये हमारा सेंटर में आ गया और ये मार्जिन आ गई है टॉप बॉटम से। और मैं थोड़ा अधिक कर देता हूँ, फोर कर देता हूँ। सेव करते हैं और रिफ्रेश करते हैं। चलिए अब क्रिएट करते हैं एक सिंपल सा फॉर्म। तो फॉर्म में बेसिकली क्या होता है हमारे पास, सबसे पहले हमारे पास एक इनपुट फील्ड होता है नेम के लिए। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, हम लेबल डिफाइन कर लेते हैं और लेबल में हम लिख देते हैं, यहाँ पे लेबल में क्लास देते हैं फॉर्म लेबल, फॉर्म लेबल, और यहाँ पे मैं दे देता हूँ नेम। और इसके अलावा हम इनपुट टाइप टेक्स्ट लेते हैं नेम के लिए और यहाँ पे हम क्लास दे देते हैं फॉर्म कंट्रोल। ये हमने क्लासेस पढ़ी हुई हैं, मैंने सेव किया और रिफ्रेश करते हैं। तो ये देख सकते हो आप, ये हमारा लेबल आ चुका है और ये हमारा इनपुट फील्ड। और क्या करते हैं, अब हम नेम के अलावा कुछ और क्रिएट कर लेते हैं। सपोज मैसेज के लिए मैंने यहाँ पे लेबल लिया, लेबल डॉट फॉर्म लेबल, और यहाँ पे आप मैसेज दे सकते हो, मैसेज, और यहाँ पे हमने टेक्स्ट एरिया ले लेता हूँ, टेक्स्ट एरिया, ये कॉलम्स हटा देते हैं। यहाँ पे क्लास दे देते हैं फॉर्म कंट्रोल, और रोज में मैं कर देता हूँ टू। सेव करते हैं, रिफ्रेश करते हैं, तो ये देख सकते हो आप, ये हमारा नेम आ गया और मैसेज आ गया। यहाँ पे आपको अगर स्पेसिंग चाहिए तो आप इस लेवल पे क्लास ऐड कर सकते हो एम टी टू। सेव करते हैं तो ये देख सकते हो आप, थोड़ा सा स्पेसिंग आ, आ चुका है दोनों के बीच में। इसके अलावा हम रेडियो बटन्स और सिलेक्ट बॉक्स का यूज कर लेते हैं। सबसे पहले हम सिलेक्ट बॉक्स यूज कर लेते हैं। मैं कॉपी कर लेता हूँ इस लेबल को और यहाँ पे मैं पेस्ट कर देता हूँ। यहाँ पे हम कर देते हैं सिटी। सिलेक्ट के लिए सिलेक्ट बॉक्स पे हमें क्लास लगानी होती है फॉर्म सिलेक्ट, तो यहाँ पे हम फॉर्म सिलेक्ट यूज़ कर लेंगे। और साइजिंग क्लासेस अगर आपको लगानी हो तो इस पर आप लगा सकते हो form control S M, L G और मीडियम के लिए फॉर्म कंट्रोल ही। यदि सिलेक्ट पे लगानी हो साइजिंग क्लास तो इसके लिए आपको लगाना होगा form select S M, form select L G. Okay, जैसे आपको छोटा चाहिए सिलेक्ट बॉक्स तो यहाँ पे form select S M use कर सकते हो। यहाँ पे मैं ऑप्शन यूज़ कर लेता हूँ, मैं यहाँ पे ऑप्शन दे देता हूँ। यहाँ पे हमने दे दिया लखनऊ, यहाँ पे हमने दे दिया कोलकाता, यहाँ पे हमने दे दिया ऑप्शन वाराणसी, सेव वाराणसी। ओके, मैं रिफ्रेश करता हूँ तो ये देख सकते हो आप, ये हमारी सिटी आ चुकी है। ओके, तो हमने यहाँ पे फॉर्म कंट्रोल देखा, फॉर्म सिलेक्ट देखा। अब हम रेडियो बटन और चेक बॉक्स भी बना लेते हैं। रेडियो बटन, चेक बॉक्स और स्विच, कुछ ऐसा भी हो। तो यहाँ पे सबसे पहले लेबल ले लेते हैं हम। लेबल लेबल में हमने यहाँ पे कर दिया, यहाँ पे हमने कुछ लेबल दे दिया, यहाँ पे हमने कर दिया चेक बॉक्स एंड रेडियो। तो चेक बॉक्स के लिए हमें क्या करना होता है, सबसे पहले हमें क्लास लेनी है फॉर्म चेक और इसके अंदर इनपुट कॉलन चेक बॉक्स और यहाँ पे आपको क्लास लेनी है फॉर्म चेक इनपुट और इसे मैं कॉपी सॉरी और यहाँ पे लेबल लेना है label dot form check label. यहाँ पे मैं कर देता हूँ लेबल, यहाँ पे जैसे मैंने कर दिया क्रिकेट। ओके, इसे आप कॉपी पेस्ट कर सकते हो अगर कोई और ऑप्शन चाहिए तो। यहाँ पे मैंने कर दिया फुटबॉल। सेव करते हैं और रिफ्रेश करते हैं तो ये देख सकते हो आप, ये हमारा चेक बॉक्स आ चुका है। ओके, और रेडियो बटन भी क्रिएट करने के लिए क्या करना है हमें, सिर्फ हमें यहाँ पे ऐड कर देना होगा चेक बॉक्स की जगह रेडियो। तो ये रेडियो हमने क्रिएट कर लिया। Then हमने सीखा था फॉर्म में आ, स्विच का। तो स्विच के लिए हमें क्या करना था, सिंपली हमें कॉपी करना है इस फॉर्म चेक को और मैं यहाँ पे यहाँ पे फॉर्म चेक के पास ही एक आपको क्लास ऐड करनी है, फॉर्म स्विच। ध्यान रहे ये इनपुट टाइप जो चेक बॉक्स हो। ओके, और यहाँ पे हम दे देते हैं ऑन ऑफ। सेव किया हमने। अब हम रिफ्रेश करते हैं तो ये देख सकते हो ऑन ऑफ आ चुका है। ओके, then हमने देखा था रेंज, तो रेंज के लिए हमें क्या करना है, लेबल ले लेते हैं हम पहले लेबल, और यहाँ पे क्लास हमने ले लिया फॉर्म लेबल लेबल। ओके, और इनपुट टाइप रेंज के लिए हमें क्लास लेनी थी फॉर्म रेंज। सेव करते हैं और रिफ्रेश करते हैं। सॉरी, हमने यहाँ पे टाइप टेक्स्ट नहीं चेंज किया, यहाँ पे हम कर देते हैं रेंज। मैं रिफ्रेश करता हूँ तो ये देख सकते हो आप, ये हमारा रेंज आ चुका है। तो ऑलमोस्ट हम लोगों ने सारी चीज़ें कवर कर ली है जो हमने पिछले ट्यूटोरियल में देखा था। इसके अलावा हम लोगों ने इनपुट ग्रुप देखा था तो उसका भी यूज़ कर लेते हैं। तो इनपुट ग्रुप क्लासेस का यूज़ कर लेते हैं। मैंने यहाँ पे लिया इनपुट ग्रुप, इसके अंदर मैं यहाँ पे ले लेता हूँ इनपुट ग्रुप टेक्स्ट, और यहाँ पे कोई आइकन अगर आप चाहो तो यूज़ कर सकते हो। हमने एट the rate का यूज़ कर लिया, और यहाँ पे ले लेते हैं input dot form control. Okay, save करते हैं और रिफ्रेश करते हैं तो ये देख सकते हो आप, यहाँ पे हमने ये भी यूज़ कर लिया है इनपुट ग्रुप का। यहाँ नीचे बट पैडिंग नहीं आ रहा, तो हम क्या करते हैं, इस इस कॉलम के अंदर हम पैडिंग दे देते हैं। पैडिंग मैं दे देता हूँ पी थ्री। सेव करते हैं और रिफ्रेश करते हैं ताकि नीचे से हमेशा स्पेस आया करे। तो अभी हमारा सही है। और हमने बटन भी देखा था तो बटन का भी यूज़ कर लेते हैं इसमें। हमने यहाँ पे नीचे आता हूँ, सॉल्व करता हूँ, यहाँ पे बटन यूज़ कर लेते हैं। बटन यहाँ पे class B T N B T N B T N primary, और हम यहाँ पे कर देते हैं सबमिट। यहाँ पे हम इस बटन के क्लिक पे फॉर्म सबमिट करना चाहें तो सबमिट, बट ये टच होता हुआ आ रहा है तो हम यहाँ पे कर देते हैं एम टी फाइव। सेव किया और रिफ्रेश करते हैं तो ये देख सकते हो आप थोड़ा नीचे आ चुका है। यदि आप चाहते हो बटन जो है थोड़ा सर्कल में आए तो इसके लिए आप क्या कर सकते हो, राउंडेड पिल क्लास यूज कर सकते हो। सेव किया हमने, अब हम रिफ्रेश करने जा रहे हैं तो ये देख सकते हो आप बटन जो है चेंज हो चुका है। इस पर आप चाहो तो शैडो भी ऐड कर सकते हो, शैडो ऐड कर दिया। सेव करते हैं, रिफ्रेश करते हैं, ये देख सकते हो आप। इसे आप ब्लॉक लेवल भी बना सकते हो। हमने कर दिया इसे डी ब्लॉक। सेव किया मैंने, अब मैं रिफ्रेश करता हूँ। ओके, ये मैंने डी ब्लॉक कर दिया है और इसे मैं कर देता हूँ एम एक्स ऑटो।
अब मैं रिफ्रेश करता हूँ तो यह बटन हमारा जो है सेंटर में आ चुका है। तो इस तरीके से आप सेंटर में भी कर सकते हो। तो ये तो हमारा बेसिक फॉर्म, आप भी इस तरीके का फॉर्म क्रिएट करने की कोशिश करो। तो thanks for watching this video. मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।